चलिए रेसिपी शुरू करते हैं यहाँ पर मैंने 300 ग्राम बीन्स लिया है जिसे मैंने पहले अच्छे से धोके इस तरह से छोटे छोटे टुक्रों में काट लिया है साथ में यहाँ पर दो आलू लिया है और आलू को भी मैंने इस तरह से काट लिया है चलिए इसे बनाते हैं इसमें हम डालेंगे ओयल तो करीब मैंने 4 चम्मच ओयल डाला है ओयल अच्छे से गरम हने के बाद हम इसमें डालेंगे एक सुखा लाल मिर्च छोटा एक चम्मच साबू जीरा चोटा एक चम्मच राई थोड़ी सी हिंग डालेंगे इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है पास साथ लेसुन को इस तरह से चौप कर लिया था इससे डाल देंगे साथ में हम डालेंगे खुटी हुई एक चम्मच अधरक इससे एक मिनिट के लिए मीडियम फ्लेम पर भून लेना है फिर हम इसमें आलू डालेंगे और आलू को दो मिनिट के लिए मीडियम फ्लेम पर भून लेना है या फ्राई कर लेनी है दो मिनिट के बाद हम इसमें प्याज आट करेंगे तो यहाँ पर मैंने एक मीडिया मसाज के प्याज को स्लाइश कर लिया है इसे डाल देंगे और आलू को अब प्याज के साथ में अच्छ से मिक्स कर लेना है प्याज के साथ में करीब हमने इसे एक मिनीट तक भूना है अब हम गैस को कम कर देंगे और इसे ढखके पांच मिनिट के लिए पकने देंग पाच मिनिट के बाद रखान को हटाएंगे और देखिए अलु हमारा थोड़ा से सौप्त हो गया है प्याज भी सौप्त हो गया है इस समय हमें बिंज डालना है बिंज डालने के बाद गैस को हम मीडियम फ्लेम कर देंगे और इसे तीन-चार मिनिट इस तरह से फ्राई तीन चार मिनिट के बाद हम इसमें आड़ करेंगे दो तीन कटी हुई हरी मिर्च, छोटा एक चम्माच हल्दी पाउडर, छोटा एक चम्माच लल मिर्च पाउडर, छोटा दो चम्माच धनिया पाउडर, थोड़ी सी गरम मसाला पाउडर, छोटा एक चम्माच भूनी हुई जीरा पौडर चोटा एक चम्मच आमचूर का पौडर साथ में डालेंगे एक टमाटर इस तरह से चौप करके अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक भी डालेंगे एक मिनिट के लिए हमें सबजीयों को मसाला के साथ में अच्छे से भूनना है या जब तक किना मसाला सबजी के साथ में अच्छे से कोटिंग हो जाए अच्छी तरह हमने इसे मिक्स कर लिया है अब हम गैस को एकदम कम कर देंगे और इसे ढख के 10 मिट तक पकने देंगे एकदम लो फ्लेम पर 10 मिट के बाद ढखन को हटाएंगे और सबजी को एक बर अच्छ से मिला लेंगे तो देखिए सबजी हमारा अच्छ से सौफ्ट हो गया है यानि अच्छी तरह कूक्ट हो गया है अलू बगेरा अच्छ से गल गया है इस सबजी को हमें धीरे धीरे ही पकने देना है जादा घाई करेंगे तो मसाला जल जाएगा धनिया पत्ता पसंद है तो इस समय थोड़ी सी धनिया पत्ता यड़ कर दे और सारे चीजों को फिर से एक बर अच्छा से मिक्स कर ले तो हमारा चट पटा अलू बिंस के सबजी बन के तयार हो गया है बहुती सिंपल मसाला से आप इस रिस्पी को बना कर खा के दिखिए सच में बहुत अच्छा लगेगा आज के लिए इतना ही